एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल nariyal ki chutney बनाने के लिए हमें चाहिए आधा नारियल मैंने यहाँ पे ले लिया है, तीन चार हरी मिर्चें ली हुई हैं यहाँ पे मैंने। स्पाइसी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है। सारी चीज़ों को ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। साथ में भुनी हुई चने की दाल ली है, तीन टेबल स्पून है ये। आप इसकी जगह भुना हुआ चना भी यूज़ कर सकते हैं। तीन टेबल स्पून दही डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसकी एक फ़ाइन चटनी पीस लेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। और ये यहाँ पे देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आ गया हमारी चटनी में। बस इसी तरह की चटनी हमें चाहिए। कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये हमारी चटनी बनके रेडी हो गई है। अब हम इसके लिए एक तड़का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक तड़का पैन में हमने दो बड़े चम्मच तेल डाला है, एक चम्मच राई डाली है, एक चौथाई चम्मच हींग, दो सूखी लाल मिर्च को टुकड़ा तोड़ के डाल दिया है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल दिया है और ये हमारा तड़का बिल्कुल रेडी हो गया है। अच्छे से इसको चटनी में मिला दें।